दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि बीते कुछ सालों में भारत की तरफ से निर्माण किया हुआ हथियारों को अन्य देशों को काफी बड़े मात्रा में एक्सपोर्ट किया जा रहा है, जिनमें भारत के द्वारा निर्माण किया हुआ हेलीकॉप्टर, मिसाइल और रॉकेट जैसे हथियार है। तो वहीं पे क्या आप लोगों को पता है कि एक समय जो भारत की तरफ से हथियारों का इस्तेमाल किया जा रहा था, वो हथियार भी अब अन्य देशों के द्वारा खरीदा जा रहा है, खास करके भारत के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले पुराने या फिर कहे तो सेकेंड हैंड हथियार। और दोस्तों, ऐसे हथियारों के लिस्ट में भारत के सुखोई थर्टी एयरक्राफ्ट भी जुड़ चुका है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Ethiopia के तरफ से अपने एयरफोर्स के ताकत को बढ़ाने के लिए पुराने दो सुखोई थर्टी एयरक्राफ्टों को हासिल किया गया है, जो एक समय तक Indian Air Force में इस्तेमाल हो रहा था। मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि Ethiopia को हाल ही में ही दो सुखोई थर्टी एयरक्राफ्ट मिला है, जो कि Ethiopia के एयरफोर्स के ताकत को खाली नहीं बढ़ाएगा, बल्कि ये Ethiopia के लिए एक अति आवश्यक रिक्वायरमेंट भी था। और दोस्तों, ये भी दावा किया जा रहा है कि असल में ये जो एयरक्राफ्ट है ये सुखोई थर्टी के वेरिएंट का है, जो कि Indian Air Force के लिए पहले बनाया गया था और इन्हें सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों के अर्लियर वेरिएंट भी कहा जाता है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को साल 2007 तक Indian Air Force की तरफ से इस्तेमाल किया गया था और उसके बाद इसे फिर Russia को रिटर्न कर दिया गया। और दोस्तों, अब दावा किया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों को Russia के द्वारा Ethiopia जैसे देश को बेचा गया है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को जानकारी के लिए बता दूं कि भारत और Russia के बीच में सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों को लेकर जो डील हुआ था, उसमें सबसे पहले बारह सुखोई थर्टी के एयरक्राफ्टों को Russia के द्वारा बना के भारत को सप्लाई किया गया था। उन सभी एयरक्राफ्टों को अब भारत के द्वारा Russia को रिटर्न कर दिया गया है और उसके जगह में Indian Air Force में इससे अधिक आधुनिक एयरक्राफ्ट मतलब सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों को शामिल किया गया। और दोस्तों, जब Russia को इन एयरक्राफ्टों को रिटर्न किया गया था तो Russia इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल नहीं किया है और इन एयरक्राफ्टों को ऐसे ही स्टोरेज में रख दिया गया था। हालांकि कुछ अफ्रीकन एक्सपर्टों के तरफ से यह भी दावा किया जा रहा है कि ये सुखोई थर्टी के एयरक्राफ्ट असल में India के सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों के जैसे इतने ताकतवर नहीं है और कई तरीके के ऑब्सोलीट इक्विपमेंटों से लैस है और इन्हीं कारणों की वजह से Indian Air Force के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को Russia को रिटर्न कर दिया गया था। दोस्तों, ऐसे एक्सपर्टों का मानना है कि इन एयरक्राफ्टों में पुराने एन डबल जीरो वन रेडर का इस्तेमाल किया गया है, जो कि अपने रेंज और अपने कैपेबिलिटी के मामले में काफी पीछे है, जबकि इसके अलावा इसमें एनालॉग कॉकपिट का इस्तेमाल किया गया है, मतलब डिजिटल आधुनिक कॉकपिट नहीं है, बल्कि पुराने जमाने के एयरक्राफ्टों के जैसे इसमें घड़ी नुमा कांटे वाले कॉकपिट का इस्तेमाल हुआ है, जो कि यूजर फ्रेंडली नहीं है और मॉडर्न वॉरफेयर के लिए कैपेबल नहीं है। इसके अलावा दोस्तों, इसमें एयर टू एयर मिसाइलों के कैपेबिलिटी को लेकर भी बताया जाता है कि उतना अधिक क्षमता नहीं है जो कि सुखोई थर्टी एस एम या सुखोई थर्टी एम के आई जैसे एयरक्राफ्टों में है। मतलब दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों में शायद beyond visual range air to air missile और मॉडर्न मिसाइलों के कैपेबिलिटी नहीं है। वहीं पे दोस्तों, एक्सपर्टों का यह भी कहना है कि इसके नेविगेशन इक्विपमेंट भी आज से करीबन पच्चीस से तीस साल पुराने इक्विपमेंट है, जो कि मॉडर्न नेविगेशन और मॉडर्न एयरक्राफ्टों को काउंटर करने के काबिल नहीं है। और दोस्तों, इसके अलावा इसके मैन्यूवरेबिलिटी को लेकर भी कई तरीके के दावा किया जा रहा है, खास करके ऐसे एयरक्राफ्टों में कैनर्स नहीं है जो कि सुखोई थर्टी एमकेआई जैसे एयरक्राफ्टों में है और इस कैनर्स के वजह से सुखोई थर्टी एमकेआई जैसे एयरक्राफ्टों के जो मैन्यूवरेबिलिटी है वो काफी अधिक है और ये कैनर्स ना होने के कारण ये पुराने जो सुखोई थर्टी के एयरक्राफ्ट है ये शायद उतने कैपेबल ना हो। हालांकि दोस्तों अगर Ethiopia जैसे देश को देखा जाए तो ये आर्थिक रूप में इतना स्ट्रांग नहीं है कि ये मॉडर्न एयरक्राफ्टों को खरीद सके, लेकिन अगर Ethiopia के तरफ से सुखोई थर्टी जैसे एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है तो ये भी Ethiopia देश के लिए काफी बड़ा बात है, क्योंकि इस तरीके के एयरक्राफ्टों को Ethiopia के पड़ोसी देशों में इस्तेमाल होने वाले एयरक्राफ्टों के मुकाबले में अधिक आधुनिक और कैपेबल माना जाता है। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो Ethiopia का जरूरत भी ऐसा कुछ खास नहीं है कि उसे मॉडर्न 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्टों का आवश्यकता पड़े। हालांकि दोस्तों जिस तरीके का खर्चा किया जाएगा असल में उसी तरीके का एयरक्राफ्ट मिलेगा और इसे लेके भारत को दोषारोप अगर किया जाता है तो ये संपूर्ण रूप से भारत के लिए नाइंसाफी होगा, जबकि ये जो डील है ये Russia और Ethiopia के बीच में है और इसमें भारत का कोई योगदान है ही नहीं। जबकि दूसरी तरफ आप लोगों को ये भी बता दूं कि ये जो एयरक्राफ्ट भारत पहले इस्तेमाल करता था ये असल में साल 2007 तक, मतलब आज से करीबन 15 साल पहले तक इस्तेमाल किया गया था और उसके बाद भारत के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को Russia को रिटर्न कर दिया गया था और उसके बाद Russia के तरफ से क्या किया गया या क्या नहीं किया जाए वो Russia का जिम्मेदारी है और इसमें भारत को लपेटना सही नहीं होगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे Ethiopia इस तरीके के पुराने भारतीय वायुसेना के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले एयरक्राफ्टों को हासिल कर रहा है तो वहीं पे डीआरडीओ भी एक ऐसे एयरक्राफ्ट को हासिल करने के तरफ आगे बढ़ रहा है जो कि डीआरडीओ के इंजन डेवलपमेंट के प्रोसेस को आसान कर सके। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि डीआरडीओ फिलहाल एक फ्लाइंग टेस्ट विद एयरक्राफ्टों का बात उठा रहा है ताकि एएमसीए इंजनों के डेवलपमेंट में डीआरडीओ को आसानी मिले। अब यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि एक फ्लाइंग टेस्ट विद एयरक्राफ्ट मतलब एक ऐसा एयरक्राफ्ट होता है जिसमें कि टेस्ट किए जाने वाले इंजनों को फिट किया जा सके और उसके बाद हाई ऑल्टीट्यूड में जाके उन इंजनों के परफॉर्मेंस को जांचा जा सके। दोस्तों कई सारे ऐसे देश है जो कि फ्लाइंग टेस्ट विद एयरक्राफ्ट के रूप में बड़े चार इंजन वाले ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करता है, जबकि कई सारे ऐसे देश है जो कि दो इंजन वाले एयरक्राफ्टों का भी इस्तेमाल करता है। अब इसके पीछे कारण ये होता है कि टेस्ट किए जाने वाले जो इंजन होता है वो हर समय हाई ऑल्टीट्यूड में जाके सही तरीके से परफॉर्मेंस करे ऐसा कोई गारंटी नहीं होता है, और अगर परफॉर्मेंस में कोई गड़बड़ी हुआ और एयरक्राफ्ट में केवल एक ही इंजन हुआ तो एयरक्राफ्ट क्रैश होने का संभावनाएं होता है और इसी कारण से ज्यादातर देश चार इंजन वाले एयरक्राफ्टों का ही इस्तेमाल करता है, क्योंकि ऐसे में एक इंजन फेल होने से कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। अब भारत को अगर देखा जाए तो करीबन तीन दशक से भारत के द्वारा अपने इंजनों के डेवलपमेंट का प्रयास चलाया जा रहा है और हाल ही में भारत को कावेरी जैसे इंजनों के ड्राइव वेरिएंटों को लेकर एक सफलता तो मिला है, लेकिन इस तीन दशक में भारत के पास कोई फ्लाइंग टेस्ट बेड एयरक्राफ्ट है ही नहीं। और दोस्तों भारत अपने इंजनों के टेस्टिंग के लिए हर बार इन इंजनों को Russia ले जाता है, जहां पे कि Russia के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले इल्यूजन 76 फ्लाइंग टेस्ट बेड का इस्तेमाल करके इन एयरक्राफ्टों के इंजनों के हाई ऑल्टीट्यूड टेस्टिंग को अंजाम दिया जाता है। और दोस्तों कई बार इस तरीके के जो प्रोसेस होता है वो काफी टाइम टेकन होता है, जिस कारण अब डीआरडीओ के तरफ से अपने खुद के ऐसे एयरक्राफ्टों को लेकर बातों को रखा जा रहा है ताकि बार बार अपने इंजनों के टेस्टिंग के लिए इसे Russia ले जाना ना पड़े। अब दोस्तों कावेरी इंजनों के जरूरतों को पूरा करने के लिए तो इंजनों को Russia ले जाया जा रहा था, लेकिन अब अगर भारत अपने खुद के एएमसीए एयरक्राफ्टों के इंजनों का डेवलपमेंट करता है और वो डेवलपमेंट अगर फ्रांस जैसे देश के साथ या ब्रिटेन जैसे देश के साथ किया जाता है तो इन इंजनों को ऑब्वियसली रशिया नहीं लिया जा सकता। मतलब दोस्तों इस काम को फ्रांस में अंजाम देना पड़ेगा या फिर इसे भारत में अंजाम देना पड़ेगा। दूसरी तरफ दोस्तों आप लोगों को यह भी बता दूं कि भारत एएमसीए इंजनों के डेवलपमेंट के बाद इसके संपूर्ण प्रोडक्शन के जिम्मेदारी लेने के साथ साथ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट शेयरिंग भी लेगा, जिससे कि इन इंजनों के हाई थ्रस्ट वेरिएंट और लो थ्रस्ट अलग अलग वेरिएंटों को बना सके। और दोस्तों ऐसे में भी हर बार अगर इन इंजनों को टेस्ट करने के लिए फ्रांस ले जाना पड़ता है तो ये प्रोसेस भी काफी टाइम टेकिंग होगा। मतलब आने वाले समय में भारत के सामने इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर जो लंबा प्रोसेस है उस प्रोसेस को ये टेस्टिंग या फिर कहते हो फ्लाइंग टेस्ट बिट के कमी और लंबा कर सकता है, जो कि भारत के लिए एक खतरनाक सिचुएशन क्रिएट कर सकता है। ऐसे में दोस्तों अगर डीआरडीओ के तरफ से एक नए फ्लाइंग टेस्ट बिट का बात कहा जा रहा है तो ऑब्वियसली ये एक अच्छा बात है जो कि गवर्नमेंट के तरफ से सोचना चाहिए और डीआरडीओ के इस डिमांड को पूरा करना चाहिए। अब दोस्तों अगर फ्लाइंग टेस्ट बिट एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो कई तरीके के ऐसे फ्लाइंग टेस्ट बिट इस्तेमाल होता है जिनमें रोल्स रॉयस जैसे कंपनी बोइंग के 747-200 फ्लाइंग टेस्ट बिट का इस्तेमाल करता है। बोइंग के 747-200 एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ये चार इंजन वाले एक वाइड बॉडी जेट एयरलाइनर है और दोस्तों इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल कई सारे ऐसे देश है जो कि फ्लाइंग टेस्ट बिट के रूप में करता है और इन एयरक्राफ्टों में बेसिकली प्रिटी विटनी का इंजन का इस्तेमाल हुआ है। वहीं पे दूसरी तरफ अगर सैफरॉन जैसे कंपनी को भी देखा जाए तो वो भी फ्लाइंग टेस्ट बिट के रूप में असल में ऐसे ही एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल करता है। और दूसरी तरफ यह भी बताया जा रहा है कि एएमसीए एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के दरमियान सैफरॉन कंपनी के तरफ से इन एयरक्राफ्टों के इंजनों को राफेल एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट करके इसे टेस्ट किया जाएगा। हालांकि दोस्तों आप लोगों को यह भी बता दूं कि भारत के सामने फ्लाइंग टेस्ट बिट एयरक्राफ्ट के रूप में केवल मात्र बोइंग के 747 एयरक्राफ्ट ही नहीं है, बल्कि इल्यूजन 76 जैसे प्लेटफॉर्म भी है जो कि फिलहाल Indian Air Force की तरफ से इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन इस तरीके के एयरक्राफ्टों को फ्लाइंग टेस्ट बिट में कन्वर्ट करने से पहले मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की अनुमति का आवश्यकता है। वहीं पे Indian Air Force के पास ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों की कमी होने के कारण भी मुझे नहीं लगता है कि Indian Air Force अपने बेड़े के ऐसे एक एयरक्राफ्ट को उठा के डीआरडीओ को दे देगा। और दोस्तों अगर इल्यूजन 76 का आवश्यकता Indian Air Force से पूरा नहीं होता है तो इसे रशियन एयरफोर्स से या रशिया के बेड़े से खरीद के भी पूरा किया जा सकता है। जबकि अगर किसी जेट लाइनर से चार इंजन वाले एयरक्राफ्टों को हासिल करने का आवश्यकता पड़े तो सेकेंड हैंड जेट लाइनर एयरक्राफ्टों को भी खरीदा जा सकता है। पर वहीं पे कुछ एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि सुखोई 30 एमकेआई जैसे एयरक्राफ्टों के द्वारा भी इस जरूरत को पूरा किया जा सकता है और su-30mki में भी ऐसा क्षमता है कि ये फ्लाइंग टेस्ट बिट के रूप में इस्तेमाल हो सके। पर दोस्तों मेरा मानना यह है कि दो इंजन वाले ऐसे फाइटर एयरक्राफ्ट को मॉडिफाई करके हर बार इसमें इंजन फिट करना काफी टाइम टेकिंग प्रोसेस हो सकता है। जबकि अगर इल्यूजन 76 जैसे एयरक्राफ्टों में जिस तरीके से इंजनों को हैंग किया जाता है उस प्रोसेस में अगर इस काम को आगे बढ़ाया जाता है तो ये काम शायद और आसान हो। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को डीआरडीओ के इन बातों को रखते हुए एक फ्लाइंग टेस्ट बिट एयरक्राफ्टों का जुगाड़ करना चाहिए या नहीं, कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।